हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rohan Sisodiya स्वागत करता हूं आपका गामा चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है adjective. किसी भी चीज़ के बारे में या किसी भी इंसान के बारे में अगर हमें कुछ बताना हो या उसकी Quality के बारे में बात करनी हो तो बिना adjectives के हम ये कन्वे नहीं कर सकते। तो adjective एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंग्लिश लैंग्वेज में। तो आज हम इसको अच्छे से समझेंगे, इसके सभी Types देखेंगे और फिर आपके लिए रह गया एक Practice Set. तो चलते हैं अपन लोग क्लासरूम में। डियर स्टूडेंट्स, अगर सभी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट आप एक ही चैनल पर चाहते हो तो अभी इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर एग्जाम प्रेप को आप हाई लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप और Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो देखते हैं हम adjective के definition. A word that describes और modifies a noun और pronoun is called adjective. ऐसे शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताएं हमें, उनको हम adjective बोलते हैं। इनका यूज देख लेते हैं। Adjective जो होते हैं वो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन या फिर एडिशनल इंफॉर्मेशन देते हैं किसी भी नाउन या प्रोनाउन के बारे में, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। Examples देखते हैं। It is a heavy object. Object एक नाउन है और नाउन के बारे में हमें बता रहा है वर्ड हैवी कि ऑब्जेक्ट कैसा है, भारी है। तो हैवी क्या हो गया यहाँ पर, adjective हो गया, जो हमें नाउन के बारे में और इंफॉर्मेशन दे रहा है। He is a brave person. Person हो गया नाउन, और किस टाइप का इंसान है वो के बारे में हमें बता रहा है, वो है ब्रेव, बहादुर। तो ब्रेव यहाँ पे क्या काम कर रहा है, adjective का। She was happy. She यहाँ पे प्रोनाउन है और वो कैसी स्टेट में थी, वो खुश थी। तो Happy यहाँ पे क्या काम कर रहा है, Happy she के बारे में बता रहा है, उस बंदी के बारे में बता रहा है कि वो क्या स्टेट में थी। तो Happy ये क्या है, adjective है। तो क्या सीखा हमने, जो भी वर्ड किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में एडिशनल डिटेल दे या कोई स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन शेयर करे वो adjective होता है। Adjectives जो होते हैं इनको हम नाउन के पहले भी प्लेस कर सकते हैं और नाउन के बाद भी। तो इनके अपन कुछ Examples देखते हैं। I saw a black cat. Cat noun है और कैट की विशेषता बता रहा है हमें ब्लैक। किस टाइप की कैट है, ब्लैक कलर की। तो ब्लैक क्या हो गया, adjective. Porus was a great king. King noun है और किंग को मॉडिफाई कर रहा है, उसको डिस्क्राइब कर रहा है वर्ड ग्रेट। तो ग्रेट क्या हो गया, adjective. He has an expensive bike. Bike एक नाउन है और किस टाइप की बाइक है उसके पास, महंगी, एक्सपेंसिव। तो ये adjective का काम कर रहा है। We saw an interesting movie. Movie noun है और किस टाइप की मूवी देखी, इंटरेस्टिंग। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग क्या है, adjective. तो आप देख सकते हो इन सभी केसेस में नाउन के पहले हमने प्लेस किया है adjective को।
अब कुछ ऐसे भी केसेस देख लेते हैं जहां हम नाउन के बाद प्लेस करते हैं adjective को। ये स्टेट ऑफ बीइंग वाले जो वर्ब्स होते हैं उनके साथ इस तरीके से ट्रीटमेंट होता है, जैसे be, feel, taste, smell, sound, look, appear और सीम। इन सभी वर्ब के बाद हमेशा adjective आता है। देखते हैं कुछ examples. His watch is expensive, तो वॉच जो है नाउन है, इज यहाँ पे बी वर्ब है और वॉच कैसी है, महंगी है, तो एक्सपेंसिव यहाँ पे क्या काम कर रहा है, adjective का। The building looks amazing, building noun है और बिल्डिंग की विशेषता हमें पता चल रही है कैसी है वो, अमेजिंग है, गजब की है, तो अमेजिंग यहाँ पे क्या काम कर रहा है, adjective. The room smells awesome, room एक नाउन है और उसकी कैसी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया, तो Awesome यहाँ पे क्या काम कर रहा है, एक adjective का। The question was difficult, question क्या है, नाउन है, और क्वेश्चन किस टाइप का था, कठिन था, तो ये क्वेश्चन के बारे में हमें बता रहा है, तो डिफिकल्ट क्या हो गया, adjective. अब इन सभी एग्जाम्पल्स में आप देखोगे कि नाउन के बाद हमने प्लेस किया adjective को, तो आपको ध्यान रखना है जब भी हम state of being verbs use करते हैं तो नाउन के बाद प्लेस करते हैं adjective को। अब हम देखते हैं कंपाउंड adjectives. तो अगर हम दो या उससे ज़्यादा वर्ड्स यूज़ करें एक नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए तो उनको हम कहते हैं कंपाउंड adjectives. कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। We took a ten minute walk, walk यहाँ पे नाउन है और टेन मिनट जो है वो डिस्क्राइब कर रहे हैं उस नाउन को, किसके बारे में बता रहे हैं वो, वॉक के बारे में, तो टेन मिनट यहाँ पे क्या है, compound adjective. He is a kind hearted person, तो पर्सन जो है नाउन है और किस टाइप का पर्सन है, दयालु, काइंड हार्टेड, तो ये काइंड हार्टेड यहाँ पे क्या है, कंपाउंड adjective, जो किसको मॉडिफाई कर रहा है, नाउन पर्सन को। It is a long lasting product, product noun है और किस टाइप का प्रोडक्ट है उसके बारे में हमें डिटेल मिल रही है, वो है लॉन्ग लास्टिंग, लंबे समय तक टिकने वाला, तो लॉन्ग लास्टिंग यहाँ पे क्या है, compound adjective. I watch high quality videos, videos यहाँ पे नाउन है और किस टाइप की वीडियो की बात हो रही है, हाई Quality, तो ये नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है, तो ये भी यहाँ पे कंपाउंड adjective है। तो आप देख रहे हो इन सभी केस में हमने कंपाउंड adjective यूज किए हैं और उन सभी में हाइफन यूज किए हैं। अब हम चलते हैं और देखते हैं डिफरेंट Types ऑफ adjectives. एक होता है Demonstrative adjective, एक होता है Interrogative adjectives, एक होता है adjective ऑफ Quantity, एक होता है adjective ऑफ Quality और एक होता है Possessive adjective. अब इन सभी Types को हम डिटेल में देखेंगे एग्जाम्पल्स के साथ। चलते हैं आगे। सबसे पहले है adjective ऑफ Quality.
ये क्या बताता है हमें? किसी भी नाउन की Quality या उसके फीचर्स को बताता है। तो इसके Examples देखते हैं। He is a genuine person. तो पर्सन जो है नाउन है, जेन्युइन वर्ड उसको डिस्क्राइब कर रहा है, तो जेन्युइन यहाँ पे क्या है? Adjective है। और क्या बता रहा है ये हमें? पर्सन की quality. The weather is cold, weather यहाँ पे नाउन है और वेदर किस टाइप का है उसकी Quality, उसके फीचर हमें बता रहे हैं यहाँ पे वर्ड कोल्ड। तो कोल्ड यहाँ पे क्या है? Adjective of quality. It is a clean city, city एक नाउन है और नाउन की हमें Quality पता चल रही है किससे? वर्ड क्लीन से। तो क्लीन यहाँ पे क्या है? Adjective of quality. It is a dense forest, forest एक नाउन है, उस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है वर्ड डेंस, के फीचर है ये, उसके बारे में बता रहा है हमें। तो डेंस क्या है यहाँ पे? Adjective of quality. Next हम देखते हैं Adjective ऑफ Quantity. तो ये क्या करता है हमें? किसी भी नाउन के नंबर या Quantity को बताता है। तो देखते हैं ऐसे कौन कौन से वर्ड्स हैं जो Adjective ऑफ Quantity होते हैं। All, half, many, most, much, few, little, no, enough, some, any और ग्रेट। ये सब वर्ड्स Adjective ऑफ Quantity होते हैं। अब देखते हैं इनको Examples में। She has many ideas. Ideas जो है वो नाउन है और कितने आइडियाज हैं उसके पास? काफ़ी सारे। तो मैनी यहाँ पे क्या कर रहा है? आइडियाज को मॉडिफाई कर रहा है, तो ये Adjective ऑफ Quantity है। There were twelve members in the meeting. Members क्या है? नाउन है और उस नाउन के नंबर हमें कौन सा वर्ड बता रहा है? वर्ड ट्वेल्व, जो मॉडिफाई कर रहा है मेंबर्स को। तो ट्वेल्व यहाँ पे क्या काम कर रहा है? Adjective ऑफ Quantity है ये। There is not much fuel left. Fuel क्या है? नाउन। और कितनी Quantity है वो हमें कौन सा वर्ड बता रहा है? मच। तो मच किसको मॉडिफाई कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है? नाउन फ्यूल को। तो ये भी क्या है? मच भी है adjective of quantity. I ate two pizzas. Pizzas noun है और कितने पिज्जाज, उनका नंबर जो हमें बता रहा है वो है वर्ड टू। तो टू जो है किसको मॉडिफाई कर रहा है? नाउन पिज्जाज को। तो ये भी क्या है? Adjective ऑफ Quantity या फिर नंबर। तो ध्यान रखना आप, ये सब वर्ड्स अगर नाउन को मॉडिफाई करते हैं तो ये Adjective ऑफ Quantity का काम करते हैं। फिर हम देखते हैं Demonstrative Adjective. ये हमें स्पेसिफिक नाउन के बारे में बताते हैं। जैसे आई लाइक दिस रेस्टोरेंट. तो Demonstrative Adjective जो होते हैं वो डिमॉन्स्ट्रेट करके बताते हैं, जैसे हम इशारा करके बताते हैं वैसे ही। तो रेस्टोरेंट तो बहुत सारे हो सकते हैं, बट आप इशारा करके बता रहे हो, इंडिकेट करके बता रहे हो कि ये वाला रेस्टोरेंट। तो दिस यहाँ पे क्या काम कर रहा है? ये Demonstrative Adjective है। किसको मॉडिफाई कर रहा है? नाउन रेस्टोरेंट को।
They tried that coffee, coffee noun है और कौन सी कॉफ़ी? दैट कॉफ़ी। तो यहाँ पे दैट क्या काम कर रहा है? Demonstrative adjective का, उस कॉफ़ी के बारे में हमें बता रहा है। These coupons belong to him, coupons noun है और दीज जो है वो Demonstrative adjective है, वो बता रहा है कि कौन से कूपन की बात हो रही है, है ना। तो स्पेसिफिक नाउन को अगर वो बता रहा है तो ये क्या है? Demonstrative adjective. Entry will be given to only those guest who have the ticket. Guest noun है और दोज जो है वो Demonstrative adjective है, वो बता रहा है कि किन गेस्ट की बात हो रही है जिनको एंट्री मिलेगी। तो दोज यहाँ पे क्या है? Demonstrative adjective. फिर हम देखते हैं Possessive adjective. ये क्या बताते हैं हमें? ओनरशिप बताते हैं किसी चीज की, जैसे my, your, his, her, its, our, their. Examples देखते हैं। My mobile has a good camera, mobile noun है और माई क्या बता रहा है? पोजेशन। किसका मोबाइल? मेरा मोबाइल। तो ये माई जो है मोबाइल नाउन को मॉडिफाई कर रहा है और ये क्या है? Possessive adjective. Your idea is better than their idea. Idea noun है, ठीक है ना, और तुम्हारे आइडिया की बात हो रही है, योर आइडिया की, तो इस समय पता चल रहा है कि किस आइडिया की बात हो रही है। तो योर जो है वो मॉडिफाई कर रहा है नाउन आइडिया को, तो योर क्या है? Possessive adjective. I like his philosophy, philosophy noun है और किसकी फिलोसफी? His philosophy. तो ये Possessive adjective का काम कर रहा है। ये हिज बता रहा है हमें कि किसकी फिलोसफी की बात हो रही है, तो ये Possessive adjective है जो मॉडिफाई कर रहा है नाउन फिलोसफी को। Her painting is good, painting एक नाउन है और किसकी पेंटिंग की बात हो रही है? हर पेंटिंग। तो हर क्या कर रहा है? मॉडिफाई कर रहा है नाउन पेंटिंग को। तो हर क्या है यहाँ पर? Possessive adjective. ये पोजेशन बता रहा है किसकी पेंटिंग? हर पेंटिंग। तो ये सब हमने एग्जाम्पल्स देखे Possessive adjective के। ध्यान रखना आप कौन कौन से वर्ड्स यूज होते हैं इसमें। फिर हम देखते हैं Interrogative adjective. ये नाउन के बारे में क्वेश्चंस पूछने के काम आता है या फिर नाउन से रिलेटेड क्वेश्चंस, जैसे व्हाट, विच और हुज। इनके एग्जांपल्स देखते हैं। What time will you come, time noun है और व्हाट क्वेश्चन पूछ रहा है उस नाउन से रिलेटेड या उस नाउन के बारे में, तो व्हाट यहाँ क्या है? व्हाट है Interrogative adjective. Whose jeans are you wearing, jeans noun है और उस नाउन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है हुज वर्ड ने, तो ये क्या काम कर रहा है? Interrogative adjective का काम कर रहा है। Which colour do you like, colour again यहाँ पे क्या है? नाउन है। विच जो है मॉडिफाई कर रहा है नाउन कलर को, तो ये क्या है? Interrogative adjective. उस नाउन से रिलेटेड हमने क्वेश्चन पूछा है, तो ये Interrogative adjective का काम कर रहा है। तो हमने अच्छे से adjective का फंक्शन समझ लिया है और उसके Types देख लिए हैं एग्जाम्पल्स के साथ। अब टाइम है उन सभी चीज़ों को जो आपने सीखा है अप्लाई करने का। तो इस सेट में आपको बताना है, adjectives आइडेंटिफाई करना है।
और सेकंड सेट में आपको बताना है कि कौन से टाइप के adjective हैं हाईलाइटेड वर्ड। ये दोनों Practice Set के आंसर्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आंसर्स चेक करने के बाद आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आप मुझे thank you कहना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you. आज का अपना कोट देखते हैं। Your limitation it's only your imagination. जहाँ तक आप सोच सकते हो सिर्फ वहीं तक आप पा सकते हो। तो हमेशा अपने लिए छोटे गोल्स मत तय करना, हमेशा बड़े गोल्स रखना, बड़े ड्रीम्स देखना। अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you. तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही Quality कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी एग्ज़ाम प्रेप में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.